दोस्तो आज मैं एक जॉब का इंफोर्मेशन लेके आया हूँ जो की इंसिचूट आफ प्लाजमा के तरफ से है ये आपका एक्टोमिक ओफ डिपार्टमेंट जो की गॉवर्मेंट आफ इंडिया के तरफ से आया है और इस जॉब का नाम प्रोजेक्ट सेंटिफिक असिस्ट है दोस्तो इसमें डिप्लोमा और डिग्री वाले कंडिडेट अप्लाइब कर सकते हैं तो सबसे पहले हम इस जॉब को देख लेते हैं अगर हम ब्रांच वाइज देखे तो पहला है कंप्यूटर अप्लिकेशन जिसमें टोटल चार पोस्ट है और अगर आपने बिसीय कर रखा है तो आप इसमें अप्लाइब कर सकते हैं दूसरा है इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रोनिक्स इसमें टोटल 18 पोस्ट है जिसमें अगर आपने इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रोनिक्स इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रोनिक्स से डिप्लोमा कर रखा तो आप इसमें अप्लाइब कर सकते हैं तीसरा है इलेक्ट्रोनिक्स या इलेक्ट्रोनिक्स और कम्यूकेशन या इलेक्ट्रोनिक् .'s कर रखा है तो आप इसमें अप्लाइ कर सकते हैं. च Northeast oxe instrumentation जिस ABOUT तोटिल पाांच पूर्श्ट है अगर आप से डिप्लोम कर रखा है तो आप इसमें अप्लाइ कर सकते हैं छा जिए baterya, Jeans Makpatient कल तोट कर अप्लाइश्ट पूर्ष्ट है अगर आपका bachelor degree है physics है तो आप इसमें apply कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पर एक बात clear कर दिया गया है कि आपका जो diploma है वो 3 साल का regular होना चाहिए otherwise आप इसमें fill up नहीं कर सकते हैं अगर हम बात करें pay scale का तो इसमें 20,000 रुपया पर मन्त प्लस HR आपको मिलेगा और age limit 35 साल है दोस्तों इसमें selection process इंटर्व्यू के थूँ आपको selection किया जाएगा लेकिन अगर इसमें student अगर जादा हो गया तो आपको return test भी देना पड़ सकता है अगर application fee का बात करें तो जेंटर्व या OBC के लिए 200 रुपया और SCST या female candidate के लिए कोई भी पैसा नहीं लगेगा और इसमें जो payment जो करना है वो online ही करना पड़ेगा साफ साफ लिग दिया गया है जैसे मैं BE, BTEC, MTC तो आप इसमें apply नहीं कर सकते हैं इसका फॉर्म फिलफ स्टार्ट हो चुका है और लास्ट डेट 17 तार्फ और इसका लास्ट डेट 17 जनवरी 2022 तक रहें जान को सब्सक्राइब ज़रू करें वीडियो को लाइक कर दें हम ऐसे ही और भी वीडियो लेकर के आते रहेंगे दानिवाद